Good evening and welcome to the chemical science. तो आज की इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं हम Darzens reaction या फिर इसे कहते हैं Darzens oxidation. हम्म, इसमें कैसे हम पहचानेंगे कि ये Darzens reaction है, उसके लिए मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है कुछ। इसमें हमारे पास कार्बोनिल कंपाउंड होगा और उस कार्बोनिल कंपाउंड में जो अल्फ़ा कार्बन होगा उस पर एक हैलोजन होगा, यानी कि अल्फ़ा हैलो एस्टर होना चाहिए हमारे पास, और उसी कार्बन पर हमारे पास at least one alpha hydrogen होने चाहिए। जैसे कि आपको यहाँ पर दिख रहा है, ये ऐसा कार्बोनिल कंपाउंड जिसके पास ये अल्फ़ा कार्बन और इस अल्फ़ा कार्बन, इस अल्फ़ा कार्बन पर ये हैलोजन, यानी कि ये हो गया अल्फ़ा हैलो एस्टर, ये ester C double one O O R ये हो गया। और इसी कार्बन पर हमारे पास एक अल्फ़ा हाइड्रोजन होना चाहिए। यहाँ पर हमारे पास ये भी अल्फ़ा हाइड्रोजन, यहाँ पर दो है, at least one alpha hydrogen होने चाहिए, एक ज़रूरी है, यहाँ पर दो है, चलेगा हमारा काम। अब दूसरा क्या देखते हैं, in the presence of base, ये रिएक्शन जो है बेस के प्रेजेंस में होगी। और तीसरा जो है हमारे पास जो प्रोडक्ट होगा वो बनेगा अल्फ़ा एपॉक्सी एस्टर। अब देखिए रिएक्शन मैंने यहाँ पे लिखी हुई है। ये हमारे पास कार्बोनिल कंपाउंड एक है C double one O C H three, ये एल्डिहाइड हो या कीटोन हो, कुछ भी हो सकता है। मेन हमारा ये है कि हमारे पास जो कार्बोनिल कंपाउंड है उससे लगा हुआ हमारे पास अल्फ़ा हैलो एस्टर, यहाँ पर क्लोरीन ब्रोमीन कोई भी हैलोजन हो सकता है, और इसी के साथ इसी कार्बन से लगा हुआ अल्फा हाइड्रोजन होना चाहिए, और ये रिएक्शन बेस के प्रेजेंस में होनी चाहिए। और यहाँ पर बनेगा हमारे पास alpha beta epoxy ester, epoxy ester, और ये हमारा बेस, ये है के ओ टी बी, मतलब ये हो जाएगा के प्लस और ये वाला माइनस, तो ये वाला है बेस हमारा। अब देखते हैं इसकी मैकेनिज्म कि ये रिएक्शन कैसे हो रही है। मैकेनिज्म, सबसे पहले हम अल्फा हैलो एस्टर को लिखते हैं, सी डबल वन ओ, इधर है ओ आर, फिर उसके बाद कार्बन, उससे लगा एक हाइड्रोजन, एक हाइड्रोजन इधर हम दिखा देते हैं, और एक्स को नीचे। ये हो रही है बेस के प्रेजेंस में, O T B U minus, ये है बेस। बेस क्या करता है हमारा, एच प्लस निकालता है ना, तो देखिए ये अल्फा हाइड्रोजन है, यहाँ से अल्फा हाइड्रोजन निकल जाएगा, ये एच प्लस निकल जाएगा, इस पर आएगा माइनस चार्ज।
ये हो जाएगा C double bond O O R और इधर सी, इससे लगा हुआ नीचे की साइड एक्स, इससे लगा हुआ एक एच था और एक एच गया, ये वाला गया, तो इस पर आया दो इलेक्ट्रॉन और इस पर आ गया माइनस चार्ज। अब ये हो गया हमारे पास माइनस चार्ज। अब ये अटैक करेगा इस कार्बोनिल पर, ये दूसरा वाला जो है इसको हम यहीं पर प्लस कर लेते हैं, plus C double bond O C H three और इस साइड एच। तो देखिए अब ये माइनस जो है वो यहाँ पे अटैक करेगा और ये वाला बॉन्ड कुछ इस तरह से मूव होगा। अब ये पिछली वीडियो में हम डाइकिन रिएक्शन में और इससे पहले के और भी कई सारे वीडियो में इस तरह से हमने मूवमेंट देखा हुआ है, तो वही सब हो रहा है यहाँ पर कि माइनस यहाँ पर आता है तो ये वहाँ पर चला जाता है। अगर आपने पिछली वीडियो से नहीं देखी है तो पहले उसको देख लीजिएगा। तो ये माइनस यहाँ पर अटैक करेगा और ये बॉन्ड इस साइड मूव होगा तो क्या होगा, C double bond O R, पहले हम लिख लेते हैं, इसमें कुछ नहीं हुआ, सी डबल बॉन्ड ओ, इधर ओ आर, इससे लगा हुआ एक कार्बन, उस कार्बन से लगा हुआ एच एक्स, इस कार्बन से लगा हुआ इधर एच, इधर एक्स। अब ये माइनस अटैक कर रहा है इस कार्बन पर, तो यानी कि जब ये कार्बन उस पर अपने माइनस अटैक किया इस कार्बन पर, तो यहाँ पर ये आएगा कार्बन, ये आकर इसे जुड़ेगा ये कार्बन। अब इस कार्बन से जुड़ा हुआ है ऑक्सीजन, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन पर आया माइनस चार्ज, और इधर एच, इधर सी एच थ्री, इधर एच, इधर सी एच थ्री, ये हो गया हमारे पास। अब क्या होगा नेक्स्ट स्टेप में, अब देखिए यहाँ पर माइनस चार्ज है और यहाँ पर हैलोजन, अल्फा कार्बन पर हैलोजन जो हमारा होना चाहिए था वो है। अब ये क्या करेगा माइनस चार्ज, और ये हैलोजन जो होता है वो बेस्ट लिविंग ग्रुप होते हैं, तो ये माइनस चार्ज जो वो इस कार्बन पर अटैक कर देगा और ये यहाँ से माइनस एक्स निकल जाएगा, यहाँ पे जो भी हैलोजन है वो निकल जाएगा। और यहाँ से क्या होगा, एक बॉन्ड इधर, एक बॉन्ड इधर, और इस ऑक्सीजन जब इस कार्बन पर बनेगा तो यहाँ पर एक थ्री मेंबर्ड रिंग बनेगी। कहने का मतलब अगर हम इसको हम थोड़ा सा इस तरह से दिखाएं, इस ऑक्सीजन को हम यहाँ पर दिखाएं माइनस चार्ज, तो अब हम एक बार यहाँ पर बनाएंगे तो ये थ्री मेंबर्ड रिंग बनेगी। देखिए कैसे बनेगी, सी डबल बॉन्ड ओ, इधर ओ आर, इस साइड ये कार्बन रहा, उससे लगा एक कार्बन और ये वाला कार्बन, अब इस कार्बन से ये लगा ऑक्सीजन और वो ऑक्सीजन फिर इस कार्बन से लगेगा, ये रहा ये ऑक्सीजन और ये ऑक्सीजन फिर इस कार्बन से लगेगा, और इसके पास एक हाइड्रोजन पहले से था ना, एक हाइड्रोजन हम यहीं पे बना देते हैं। और इधर देखिए एक एच, एक सी एच थ्री और भी है, ये हो गया एच और इधर की साइड ये सी एच थ्री।
हो गया ना। हाँ, ये हो गया हमारा अल्फा बीटा एपॉक्सी एस्टर। देखिए ये कार्बोनिल कंपाउंड, इससे लगा हुआ ये अल्फा और ये beta, alpha beta epoxy ester, इसका नाम है अल्फा बीटा एपॉक्सी एस्टर। अगर हमारे पास कहीं पर सिर्फ यही होता है तो इसे हम क्या कहते हैं, एपॉक्साइड। अब एपॉक्साइड में यही चीज़ है, यही यही चीज़ है, C double bond O R लग गया है, ये एस्टर ग्रुप है, तो ये हो गया एपॉक्सी एस्टर। और अल्फा बीटा, ये अल्फा बीटा पोजीशन पर ये एपॉक्सी है, उसी का नाम से वहीं पर होता है। ये हो गया हमारा अल्फा बीटा एपॉक्सी एस्टर। ये हो गई हमारी नॉर्मल सी रिएक्शन, ये हो गई उसकी मैकेनिज्म। अब इसमें थोड़ी सी हमें एक चीज़ ये देखने वाली है कि अगर हमें इस माइनस जो अटैक करता है इस कार्बन पर माइनस वाला, और जो लीविंग ग्रुप लीव होता है, अगर हमें इसकी Stereochemistry देखनी हो तो कैसे देखेंगे। ये तो हमारी रिएक्शन हो गई, हम थोड़ा सा इसके स्टीरियो पे देख लेते हैं। तो इसकी स्टीरियो में क्या होगा, ये देखिए ये जो ऑक्सीजन है ये अटैक करने वाला है और यक्स जो हमारा निकलने वाला है, यानी कि इन दोनों पे मेन काम हो रहा है। तो अगर हम स्टीरियो में क्या देखें कि पहली कंडीशन हम देख लें कि अगर ये दोनों एबव दी प्लेन हो, यानी कि दोनों सिन हो, या फिर दोनों एक एबव हो एक बिलो हो, यानी कि एक दोनों एक दूसरे के एंटी हो, तो हमारे पास क्या प्रोडक्ट आएगा वो देखना है। अब हमें वही देख लेते हैं। पहले हम इसको हम नोट कर लेते हैं, उसको लिखेंगे, फिर इसके बाद हम थोड़ी सी इसकी स्टीरियो देखेंगे। तब तक मैं पहले इसको हटा देता हूँ। तो अब इसको हम यहाँ पे लिख लेते हैं पहले। देखिए ये हो गया हमारा, यहाँ पे एक कार्बन है, इससे लगा हुआ ये ऑक्सीजन पर माइनस, और इधर लगा हुआ ये सी एच थ्री। हाइड्रोजन को हम नहीं दिखाएंगे, वो यहाँ पर एक हाइड्रोजन भी है। और ये कार्बन, और इस कार्बन से लगा हुआ एक हैलोजन हमारा यहाँ पर है, और इस साइड हो जाएगा हमारा C double bond O R ना, सी डबल बॉन्ड ओ, इस साइड हो जाएगा ओ आर। अब मैं क्या कह रहा हूँ, ये तो वही हो गया ना कि ये वाला जो है वो एबव दी प्लेन हो जाए, और ये जो हमारा लीव करने वाला ये भी एबव दी प्लेन हो। एक कंडीशन हो ये हो सकती है हमारी, और दूसरी क्या हो सकती है, सी डबल बॉन्ड ओ, ये हो जाएगा ओ आर, या तो ये बिलो दी प्लेन हो या तो ये बिलो दी प्लेन हो, एक बिलो दी प्लेन एक एबव दी प्लेन। तो इसको मैं बिलो कर लेता हूँ, किसी एक को भी कर सकते हैं आप, कि एक दोनों एक दूसरे के एंटी हो बस, ये एबव दी प्लेन ऑक्सीजन पर माइनस। ये ये एबव द प्लेन, ये भी एबव द प्लेन, तो इसे हम कहते हैं सिन, दोनों सेम साइड। और ये एबव, ये बिलो द प्लेन, ये है एक दूसरे के अपोजिट यानी कि एंटी। ठीक, अब हमें देखना है इसकी Stereochemistry का प्रोडक्ट, ये इक्विवेलेंट। अभी हमें इसका स्ट्रक्चर देखना है कैसे बनेगा। देखिए पहले इसको देखने से पहले हम कुछ समझ लेते हैं। इसमें ये वाला बॉन्ड, ये वाला बॉन्ड और ये वाला बॉन्ड पे आप ध्यान देंगे, नहीं ये वाला, ये वाला और ये ऑक्सीजन वाला। तो जो ये वाला बॉन्ड है वो रहा ये, देखिए ये वाला जो बॉन्ड है उसको मैं दिखा रहा हूँ इससे, ये वाला और इससे लगा हुआ एक सी एच थ्री इस तरह से, और ऑक्सीजन ऊपर की साइड कुछ इस तरह से। ये हमारा कुछ इस तरह से मॉलिक्यूल है ना। अभी ये सी एच थ्री और ये वाला, ये सी एच थ्री और ये वाला बॉन्ड जो है वो दोनों अभी प्लेन पर है और ये एबव द प्लेन है। तो देखिए ये वाला बॉन्ड और ये सी एच थ्री ये अभी प्लेन पर है, ये वाला जो है वो अभी प्लेन पर है, और ये ऑक्सीजन जो वो इसके एबव द प्लेन. अगर ये एक प्लेन है, ये वाला, ये वाला एक प्लेन है, तो ये ऑक्सीजन ये इसके ऊपर की साइड है, तो अभी तो ये है। अगर हम, हम इसको थोड़ा सा रोटेट कर दें तो ये वाला बॉन्ड जो है वो उसी जगह में रोटेट होगा, जैसे कि ये इस तरह से रोटेट, ये बॉन्ड अपनी जगह इस तरह से मूव होगा और ये वाला जो है ऑक्सीजन अब ये वाला प्लेन में आ जाएगा और जो सी एच थ्री है वो एबव द प्लेन चला जाएगा। पहले इस तरह से था ऑक्सीजन ऊपर साइड और सी एच थ्री और ये वाला बॉन्ड, ये सी एच थ्री और ये वाला बॉन्ड दोनों प्लेन में थे। अब मैंने इसको इस तरह से रोटेट किया तो बॉन्ड तो अपनी जगह ही है और ऑक्सीजन जब वो प्लेन पर आया, वो अब इस प्लेन पर आया है, अब वो इस प्लेन पर आया है और ये C H three above the plane हो गया है। तो मैं इसको ड्रॉ करता हूँ, उसके बाद देखिए C H three above the plane, अब ये वाला प्लेन पर। तो अब देखिए ऑक्सीजन हमारा प्लेन पर आया ना, तो हम इस बॉन्ड को इस तरह प्लेन वाला पे दिखा देंगे। तो ये हो गया हमारा ऑक्सीजन प्लेन पर, और ये वाला बॉन्ड जो है वो अभी भी प्लेन पर तो था, वो प्लेन पर ही रहेगा, वो प्लेन पर ही रहेगा, और ये सी एच थ्री आ गया एबव द प्लेन. इतना हो गया हमारा ये इधर का पोर्शन, ये हो गया सी एच थ्री। अब देखिए इसी तरह से इधर भी हो जाएगा, ये वाला बॉन्ड हो चुका हमारा। अब ये वाला बॉन्ड जो है, अब ये वाला बॉन्ड जैसे कि अभी देखिए ये ऑक्सीजन वाला एबव द प्लेन था वो गया प्लेन पर, और ये प्लेन पर था ये एबव गया। तो उसी तरह अब यहाँ पर देखिए ये एबव जाए, एबव है तो अब ये जाएगा प्लेन पर, यक्स आएगा हमारे यहाँ पर, और ये वाला जो था प्लेन पर वो जाएगा एबव द प्लेन.
तो यहाँ से ये हो जाएगा हमारा C double bond O O R. तो इस तरह से हम इसको रोटेट कर देंगे। अब देखिए मैं क्या कर रहा हूँ, ये इस तरह से मैंने इसको इस तरह से रोटेट किया, ये ऑक्सीजन जो वो ऊपर की साइड जो था वो इस तरह से जाके प्लेन पर चला गया। जब मैंने इसको इस तरह से रोटेट किया तो ये ऊपर की साइड आया और ये वाला उस साइड गया, ये वाला ऊपर की साइड जो था वो प्लेन पर आया, ये वाला ऊपर की साइड आया और ये वाला भी ऊपर की साइड हो जाएगा। इस तरह से करेंगे तो ये इधर ऊपर की साइड, वो उधर ऊपर की साइड और ये प्लेन पर दोनों हो जाएंगे। उसका रिप्रेजेंटेशन कुछ इस तरह से होगा। अब हमें क्या देखना है, अब इस ऑक्सीजन को हम यहाँ से निकाल देंगे, इस ये ऑक्सीजन जो इस पर अटैक करेगा और ये हैलोजन यहाँ से निकल जाएगा, माइनस एक्स। अब यहाँ पर हमारे पास होगा क्या, इस कार्बन, इस कार्बन और यहाँ पर बीच में ऑक्सीजन। देखिए ये कार्बन, ये कार्बन और बीच में ऑक्सीजन, ये हमारा। और इधर एबव द प्लेन है हमारे पास C H three, above the plane है हमारे पास सी एच थ्री, और इधर बिलो द प्लेन आप दिखाना चाहें एच तो दिखा सकते हैं, अभी तो उसका कोई लेने देना नहीं है। अभी देखिए हमारे पास ये निकल गया, और इधर एबव द प्लेन हमारे पास सी डबल बॉन्ड ओ, इधर ओ आर। तो देखिए अब ये एबव द प्लेन, ये भी एबव द प्लेन, दोनों एबव द प्लेन है, तो ये हो जाएगा हमारा सिस। ठीक उसी तरह से अब हम इसमें भी कर सकते हैं। जब हम इसको इस तरह से करेंगे, रोटेट करेंगे, तो एबव वाला जो था वो प्लेन पर हो जाएगा और ये प्लेन वाला एबव हो जाएगा, और ये जो नीचे की साइड था वो हो जाएगा प्लेन पर, और ये वाला बाण जो हो जाएगा वो हो जाएगा बिलो द प्लेन. देखिए एबव वाला जो था वो प्लेन पर गया, प्लेन वाला एबव गया, प्लेन जो एबव था वो प्लेन पर गया और जो प्लेन वाला था वो एबव गया। अब इसमें देखिए एबव वाला प्लेन पर जाएगा और प्लेन वाला एबव हो जाएगा। अब इधर जो है बिलो वाला जो है वो प्लेन पर जाएगा और ये जो प्लेन वाला है वो बिलो हो जाएगा। कुछ ज़्यादा कंफ्यूज कर रहा हूँ ना, चलिए ड्रॉ करते हैं पहले। तो इधर ये हो जाएगा हमारा ऑक्सीजन, इधर एक्स, इधर बिलो द प्लेन हो जाएगा हमारा C double bond O O R. आप इसको देखिए ना, इसमें यक्स जो था वो एबव द प्लेन था तो ये वाला ऊपर चला गया, इसमें यक्स जो बिलो द प्लेन है तो ये वाला नीचे चला जाएगा, ये हो जाएगा सी एच थ्री। अब ये यहाँ पे अटैक करेगा, यहाँ से ये निकल जाएगा। फिर उसके बाद हमारे पास जो प्रोडक्ट बनेगा, चल बाबू तो निकल यहाँ से, कहाँ बैठे अभी तक, जो हमारे पास प्रोडक्ट बनेगा वो कुछ इस तरह का होगा। यहाँ तक तो सेम होगा। अब यही बिलो द प्लेन है, इसमें वही बिलो हो जाएगा, बिलो द प्लेन जो हमारा सी डबल बॉन्ड ओ, इधर हो जाएगा ओ आर, और इधर above the plane C H three.
दोनों एबव था सिस, एक ऊपर एक नीचे हो जाएगा ट्रांस। मैंने इसमें समझाने की अपनी पूरी कोशिश की है, आपको समझ में आया कि नहीं इसको आप कमेंट ज़रूर करिएगा। एक बार फिर बताइए, चलिए रहने देखो ये इतना कंफ्यूज हो चुके हैं। <clears throat> तो इसकी Stereochemistry में अगर ये दोनों एबव दी प्लेन है तो ओवरऑल क्या है आप देख लीजिए ना पहले, ये एबव दी प्लेन, ये एबव दी प्लेन, जब ओवरऑल हम देखेंगे तो ये वाला जो दोनों एबव एबव आएंगे तो हो, हो जाएंगे हमारे सिस, यानी कि जब हमारा सिन होगा तो हमारा बनेगा सिस, जब हमारा एंटी होगा तो बनेगा ट्रांस। यही है इसमें इसकी Stereochemistry में। Stereochemistry उतना ज़्यादा हमारे पास है नहीं, reaction mechanism हो गया हमारे पास। और अब हम देख लेते हैं कुछ शॉर्ट ट्रिक से क्वेश्चन। शॉर्ट ट्रिक तो हमने देखी नहीं, क्वेश्चन मिटा दिया। हम्म, शॉर्ट ट्रिक हमने देखी नहीं और हमने रिएक्शन को मिटा दिया है। रिएक्शन क्या थी हमारी, C double bond O C H three, इधर एच था plus C double bond O O R, इधर सी इधर एक्स और इधर था एच और इसके साथ एक एच और था प्लस, इसके साथ हमारा क्या बनता था ना, प्लस नहीं था। चलिए देखिए, ये थी हमारी रिएक्शन। अल्फा हेलो एस्टर था हमारे पास, क्या होना चाहिए था, alpha halo ester and alpha का हेलो अल्फा हाइड्रोजन। इसका प्रोडक्ट भी बनाते हैं उसके बाद देखते हैं, ठीक है। ये हो जाएगा सी, प्रोडक्ट तो ये होगा ना, अब इससे लगा हुआ ये सी डबल बॉन्ड ओ, इधर हो जाएगा ओ आर और इधर लगा हुआ ये सी एच थ्री, यही होगा इसका प्रोडक्ट। यहाँ पर सी है, यहाँ पर सी है, ये हो गया। देखिए अब हम हमारे पास गायब क्या क्या हो रहा है। ये कार्बन से लगा हुआ एक सी एच थ्री था, है सी एच थ्री, और यहाँ पर एक एच भी है, ठीक है। इससे तो ऑक्सीजन लगा था दो बॉन्ड से, बस एक बॉन्ड यहाँ से ये गायब हो रहा है। इस कार्बन से एक बॉन्ड, डबल बॉन्ड ओ था, एक बॉन्ड ऑक्सीजन से गायब हो रहा है इसमें, और इसमें क्या गायब हो रहा है, ये तो हमारा C double bond O R हमारा उधर है, और इस सी से लगा हुआ एक सी था, ये सी भी है, और इस सी से लगा हुआ एक एच, एक एच आप दिखाना चाहे दिखा सकते हैं, एक एच यहाँ पर है, यानी कि यहाँ तक हमारा ये सेम है। और गायब क्या हो रहा है हमारे पास, ये अल्फा हाइड्रोजन और ये हेलो हेलोजन, ये हमारे यहाँ से गायब हो रहे हैं। और ये दोनों गायब होने के बाद क्या हो रहा है, ये ऑक्सीजन इस कार्बन से और ये वाला कार्बन उसी कार्बन से जुड़ जा रहे हैं, और ये बीच में एक थ्री मेंबर्ड रिंग बन जा रही है, वही एक थ्री मेंबर्ड रिंग बन जा रही है और इस ऑक्सीजन के साथ बन रही है ना। यही हो रहा है हमारा पूरी मैकेनिज्म में, Darzens reaction में यही हो रहा है हमारा।
तो अब हम देख लेते हैं इसी को थोड़ा सा शॉर्ट ट्रिक में और भी और भी एग्जांपल देखते हैं तो हमें ज़्यादा क्लियर होगा। फिलहाल मैं इसको पूरा हटाता हूँ पहले, उसके बाद तो अब देख लेते हैं कुछ और क्वेश्चन शॉर्ट ट्रिक्स। चलिए देखते हैं। सबसे पहले हमें देखना है कि अल्फ़ा हेलो एस्टर है और उसके पास हैलोजन हो और एक अल्फ़ा हाइड्रोजन। तो देखिए ये कार्बोनिल कंपाउंड, ये रहा अल्फ़ा हेलो एस्टर, यहाँ पर हेलो मतलब हैलोजन, यहाँ पर हमारे पास क्लोरीन है और यहाँ पर एक अल्फ़ा हाइड्रोजन भी प्रेजेंट है। तो हमारे पास ये दोनों निकलता है और यहाँ से एक ये वाला बॉन्ड, और इन दोनों को निकालने के बाद हमें इस ऑक्सीजन को इस कार्बन से और इस कार्बन को उसी कार्बन से हमें अटैच्ड कर देना, बस हो जाएगा। तो ये कार्बन हमारा इस कार्बन से और ये वाला, ये ऑक्सीजन इस कार्बन से और ये वाला कार्बन इस कार्बन से हमें अटैच कर देना है। बाकी हम यो ये उसके बाद जो हमारा हो जाएगा वो होगा हमारा प्रोडक्ट। ये रिंग उठाकर हमें इसको यहाँ पर लगा दें, कैसे वो हम देखते हैं इधर। देखिए इधर ये C double bond O O C two H five, ये तो ये हो गया। और इसके बाद क्या है इधर सी, अब ये दोनों निकल गए, इसके बाद पास बचा एक एच, अब इससे लगा हुआ ये वाला कार्बन यानी कि रिंग वाला, फिर और एक लगा हुआ इधर ऑक्सीजन वाला, इस ऑक्सीजन से लगा हुआ ये रिंग, ये रिंग वाला कार्बन है ना। तो अब ये रिंग पूरी हम इस तरह से बना सकते हैं, कुछ इस तरह से। एक मिनट, हाँ, इससे लगा हुआ एक ऑक्सीजन इस रिंग से, इस रिंग से लगा हुआ एक ऑक्सीजन ये है, फिर ये जो रिंग वाला कार्बन है वो भी जुड़ेगा ना इस कार्बन से, तो इस कार्बन से इस तरह से जुड़ जाएगा। तो ये बीच में एक थ्री मेंबर रिंग बनेगी। ये हो जाएगा हमारा अल्फा, ये बीटा एपॉक्सी एस्टर। प्रोडक्ट हमारा क्या बनता है, अल्फा बीटा एपॉक्सी एस्टर। तो ये हो जाएगा हमारा उसका प्रोडक्ट। अब देखते हैं इसमें, इसमें भी हमारे पास ये कार्बोनिल, ये रहा हैलोजन अल्फा पर हैलोजन की जगह हमारे पास क्लोरीन और एक अल्फा हाइड्रोजन, यहाँ पर दो दो अल्फा हाइड्रोजन है, एटलीस्ट वन होना चाहिए, <coughs> कम से कम एक हाइड्रोजन होना चाहिए, यहाँ पर दो हाइड्रोजन है, उतना हमारा काम चलेगा। तो देखिए यहाँ पर एक डबल बॉन्ड हमें यहाँ से हटाना है और इस ऑक्सीजन को इससे और इस कार्बन को इसी से अटैच करके हमें जो बनेगा उधर प्रोडक्ट लिख देना है, हो जाएगा हमारा। ये हो जाएगा हमारा C double bond O O C two H five. हमें इस रिएक्शन को पहचानने के लिए यही अल्फा हेलो एस्टर होना चाहिए और उसके प्रेजेंस में कोई बेस, तो ये रहा है बेस यहीं पर लिखा हुआ है और वही सारे बेस इसमें भी हैं। <clears throat> अब इसमें क्या बन जाए, हो जाएगा ये सी और सी से लगा हुआ एक एच है, ये सी, सी से लगा हुआ एक एच। अब ये जुड़ेगा एक ऑक्सीजन से और ऑक्सीजन जुड़ा हुआ है किसी कार्बन से, इस कार्बन से और उस कार्बन से जुड़ा हुआ है एच पी एच।
ये हो गया पी एच, ये हो गया एच, और ये कार्बन जुड़ेगा अब इस कार्बन से, यही हो जाएगा हमारा अल्फा बीटा एपॉक्सी एस्टर। अब देखते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल। सभी में तो अभी अल्फा हेलो एस्टर सेम ही लग रहा है ना, ये निकल जाएगा, ये डबल बॉन्ड यहाँ से निकलेगा और इसको इससे, इसको इससे अटैच कर देना है, वही हो जाएगा हमारा product. C double bond O, O C two H five C H. अब ये जुड़ेगा किसी ऑक्सीजन से और ऑक्सीजन जुड़ा हुआ है कार्बन से और कार्बन जुड़ा हुआ है C H three P H से, ये सी एच थ्री, ये पी एच, और ये जुड़ जाएगा इस कार्बन से, ये कार्बन जुड़ जाएगा इस कार्बन से, तो हमारा कुछ बनेगा इस तरह का प्रोडक्ट। अब इसमें देखते हैं, इसमें भी दो अल्फा हाइड्रोजन थे। अब देखिए यहाँ पर ये अल्फा, इस पर लगा हुआ हाइड्रोजन की जगह यहाँ पर क्लोरीन की जगह हो गया बी आर, और इस पर एक हाइड्रोजन देखिए अल्फा हाइड्रोजन ये रहा, और दूसरा अल्फा हाइड्रोजन यहाँ पर नहीं है, यहाँ पर C H two C H three, यहाँ पर एक अल्फा हाइड्रोजन है और नहीं है, तो हमें एक ही अल्फा हाइड्रोजन का काम है ना, एक तो है, उतना इस काम हो जाएगा हमारा। इस डबल बॉन्ड ओ को यहाँ से निकालेंगे, इस बी आर को हाइड्रोजन की तरह निकालेंगे, और ये हमारा इस कार्बन से और इस कार्बन को हम इस तरह से अटैच कर देंगे, हो जाएगा हमारा प्रोडक्ट। इसको भी बनाना चाहें तो बना सकते हैं, C double bond O, C double bond O, O C two H five, फिर इससे लगा हुआ सी, फिर इससे लगा हुआ C H two C H three. अब ये जुड़ेगा किसी ऑक्सीजन से और ऑक्सीजन जुड़ा हुआ किसी कार्बन से, और वो कार्बन जुड़ा हुआ है C H three P H से, ये कार्बन जुड़ा हुआ है इधर सी एच थ्री और इधर पी एच, और ये जुड़ जाएगा फिर इस कार्बन से, और ये जुड़ रहा है फिर इस कार्बन से। आप इन सारे एग्जाम्पल के मैकेनिज्म में प्रैक्टिस करके देख सकते हैं, सब में यही प्रोडक्ट आएगा, अल्फा बीटा एपॉक्सी एस्टर। इस सब का आप, आप मैकेनिज्म करेंगे, आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी और आपका आंसर भी चेक हो जाएगा। और शॉर्ट ट्रिक से करना है तो मैंने बता दिया है, इस तरह से होगा। मैकेनिज्म कैसे होगी, मैंने मैकेनिज्म की एक, एक रिएक्शन के मैकेनिज्म भी दिखा दिए। हाँ, स्टीरियो थोड़ा सा और आए डिस्कस करें, स्टीरियो में थोड़ा सा कंफ्यूजन हुआ है ना। स्टीरियो में क्या होता है, ये हमारे पास थ्री मेंबर्ड है, तो या ये वाला दो चीज़ हो सकती है, या तो दोनों ये एबव द प्लेन और ये वाला भी एबव द प्लेन हो तो हो जाएंगे हमारे सिस, अगर ये एबव द प्लेन और ये बिलो द प्लेन हो तो हो जाएगा हमारा ट्रांस। आप उसको थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे तो समझ में आएगा, जहाँ तक मुझे लगता है। तो बस हो गया हमारा Darzens reaction, या फिर इसे Darzens oxidation भी कहते हैं। तो Darzens reaction में बस इतना ही। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए, तब तक के लिए दीजिए हमें इजाज़त। खुदा हाफिज़।